कई सारे सवालात होते हैं। पहला सवाल यही है कि मुहूर्त क्या है, क्योंकि पिछले कुछ समय से देखा जा रहा है कि मुहूर्त को लेकर कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं।
बहन का रिश्ता इतना पवित्र होता है भाई बहन का कि संसार में इससे पवित्र कोई दूसरा रिश्ता नहीं माना गया है। पिता से भी ज़्यादा भरोसा यदि बहन किसी पे करती है तो भाई पे करती है।
रक्षाबंधन आज के समय में देखा जाए तो सिर्फ एक दिखावा और मोबाइल के स्टेटस तक सीमित रह गया है कि फोटो खिंचा के अपलोड कर दिए, लेकिन मन से बहन मानना, मन से लड़कियों की इज्जत करना जो है वो चीज़ें धीरे धीरे विलुप्त होती चली जा रही है।
लोग किसी को भी बहन मान करके चलने लग जाते हैं। तो जब तक ये बात हृदय से ना आए कि हमको वाकई में नारी का, बहन का सम्मान करना है, तब तक आप कितना भी रक्षाबंधन कर लो, कुछ भी मना लो, ये भाव आपके हृदय में नहीं आएगा। तो मेरा युवाओं से निवेदन है,
रक्षाबंधन का पर्व आ चुका है और रक्षाबंधन के साथ साथ जो बहनें हैं उनके सही कई सारे सवालात भी आ चुके हैं, क्योंकि पिछले कुछ सालों से जो है वो रक्षाबंधन को लेकर मुहूर्त की बातें कही जाती है कि आखिर भाई की कलाई में कब रक्षा सूत्र बांधा जाए, कब रक्षाबंधन बांधा जाए, कब राखी बांधी जाए। अब उसका मुहूर्त क्या है? कई बार हमने ये भी देखा है कि शाम के साढ़े सात बजे मुहूर्त रहता है, दोपहर के दो बजे मुहूर्त रहता है, सुबह के चार बजे मुहूर्त रहता है। तो इस बार का, इस साल का सन 2024 का मुहूर्त क्या है ये जानने के लिए और रक्षाबंधन से जुड़े तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हम महाराज जी के पास हैं। कान्हा महाराज हमारे साथ मौजूद हैं। महाराज जी, कई सारे सवालात होते हैं। पहला सवाल यही है कि मुहूर्त क्या है, क्योंकि पिछले कुछ समय से देखा जा रहा है कि मुहूर्त को लेकर कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं।
शुभ कार्य करने के लिए स्पेशली जो एक समय निर्धारित की गई है हमारे शास्त्रों के अनुसार, पंचांग के अनुसार, वो शुभ कार्य के मुहूर्त को ही, समय को ही मुहूर्त कहा जाता है।
इस बार रक्षा सूत्र बांधने का मुहूर्त क्या है? बहन अपने भाई के कलाई में कब रक्षा सूत्र बांध सकती है?
एक बज कर के बत्तीस मिनट पे भद्रा की समाप्ति हो रही है मध्याह्नकालीन। एक बज के बत्तीस मिनट से लेकर के रात के नौ बज के सात मिनट तक बहुत विशेष मुहूर्त है, उस मुहूर्त में ही रक्षाबंधन होनी चाहिए।
जब एक बज के मुहूर्त है तो जैसे आपने बताया भद्रा, क्या अगर कोई बहन अपने भाई के कलाई में भद्रा के समय रक्षा सूत्र बांधती है तो उसके क्या कोई दुष्परिणाम देखने को मिल सकते हैं?
दुष्परिणाम प्रेम के वशीभूत होकर के यदि हम कोई भी कार्य करते हैं तो उसका दुष्परिणाम नहीं होता है। यदि हमारे पास समय है और हम उस समय तक रुक सकते हैं, अवेलेबल हैं, तो हमको मुहूर्त पे करना चाहिए। और यदि समय का अभाव है, हम बाहर जाने वाले हैं अति विशेष कार्य में, तो मुहूर्त के पूर्व ही बांधा जा सकता है, उसमें कोई दोष नहीं माना जाएगा।
कोई दोष नहीं मानने। पिछले पिछले वर्ष जब हमने वीडियो बनाया था, जिस वीडियो को लोगों ने काफ़ी प्यार दिया, 25 मिलियन लोगों ने उस वीडियो को देखा है, तो उस समय ऐसी परिस्थिति थी कि दो दिन रक्षाबंधन मनाया जा रहा था कि आज मनाए या कल मनाए। इस बार ऐसी कोई स्थिति तो निर्मित नहीं हुई है।
ऐसी परिस्थिति इस बार नहीं है, एक ही दिन का कार्य है और बहुत शानदार मुहूर्त है। आराम से उठ करके आप नहा धो करके तैयार होके, हाँ एकदम फ्री हो करके सब बना करके फिर आप रक्षाबंधन का कार्य करें।
सारी तैयारियां कर सकते हैं, सारे पकवान बनाने के बाद। और कुछ रक्षाबंधन को लेकर क्या कुछ चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जितना अति आवश्यक है?
रक्षाबंधन में सबसे बड़ी चीज़ें ये होती है कि बहन को केवल गिफ्ट देना ही रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं माना जाता। जिस प्रकार हम अपनी बहन का रिस्पेक्ट करते हैं, उसके लिए हम प्रेम करते हैं, वैसे ही हर लड़की के लिए हमारे हृदय में प्रेम होना चाहिए। समाज में जितनी भी बुराइयाँ बढ़ रही है और जो अभी केस हुआ है पश्चिम बंगाल का, यदि हर भाई रक्षाबंधन का त्यौहार नियम से मनाए, सच में फॉलो करे, तो हमारे समाज में एक भी ऐसा दुष्कृत्य नहीं होगा।
हाल ही में पश्चिम बंगाल का केस। रक्षाबंधन आज के समय में देखा जाए तो सिर्फ एक दिखावा और मोबाइल के स्टेटस तक सीमित रह गया है कि फोटो खिंचा के अपलोड कर दिए, लेकिन मन से बहन मानना, मन से लड़कियों की इज्जत करना जो है वो चीज़ें धीरे धीरे विलुप्त होती चली जा रही है।
राजा बलि के दरबार पे भगवान द्वारपाल बन करके बैठे हुए थे। माँ लक्ष्मी वेश बदल करके आई। पूर्णिमा का दिन था श्रावण मास का। राजा बलि ने राखी बंधवाई और भेंट स्वरूप भगवान को माँ लक्ष्मी को प्रदान किया गया। मतलब जिनकी वस्तु है उनको प्रदान करना। बहन का रिश्ता इतना पवित्र होता है भाई बहन का कि संसार में इससे पवित्र कोई दूसरा रिश्ता नहीं माना गया है। पिता से भी ज़्यादा भरोसा यदि बहन किसी पे करती है तो भाई पे करती है। और ये आज के जनरेशन के यूथ जो पश्चात संस्कृति को देख करके बिगड़ रहे हैं कि एक एक दिन बहन के लिए भाई के लिए माना गया, सर्वथा गलत है। ये प्रेम का संबंध है, आजीवन का संबंध है। लड़कियाँ कभी भी पराई नहीं होती है। पराई धन उसको लोग कहते हैं, लेकिन पराई नहीं होती है। हमने जबरन उसको पराया माना है पश्चात संस्कृति के कारण। तो प्रेम का संबंध प्रेम से मनाए, दिखावा ना करे, हृदय से निभाए।
यूथ को क्या संदेश देना चाहेंगे महाराज, क्योंकि रक्षाबंधन के दिन एक दिन जो है भाई बहन का प्यार खूब दिखाई देता है, उसके बाद विलुप्त होता चला जाता है। उसके बाद जो है हम जिसे अपने मुख से बहन कहते हैं उसकी भी इज्जत नहीं कर पाते हैं, जैसे मुंह बोली बहन, ये सारी चीज़ें आजकल के चलन में शब्द हो गया है। पहले बहन मतलब बहन होता था, आजकल मुंह बोली बहन, बहन के भी रिश्तों को डिफाइन कर दिया गया अलग अलग चीज़ों में।
एक सगी बहन है, एक मुंह बोली बहन है और एक केवल स्टेटस में दिखाने वाली बहन होती है। लोग किसी को भी बहन मान करके चलने लग जाते हैं। तो जब तक ये बात हृदय से ना आए कि हमको वाकई में नारी का, बहन का सम्मान करना है, तब तक आप कितना भी रक्षाबंधन कर लो, कुछ भी मना लो, ये भाव आपके हृदय में नहीं आएगा। तो मेरा युवाओं से निवेदन है कि हर नारी को, हर स्त्री को बहन के स्वरूप मान करके रक्षाबंधन का त्यौहार मनाए। पवित्र त्यौहार है और ये साक्षात भगवान कृष्ण के द्वारा प्रदत्त है, इसलिए बड़े प्रेम और आदर से मनाए।
तो ये हमारे साथ कान्हा महाराज मौजूद थे, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि इस बार मुहूर्त को लेकर ज़्यादा कुछ चिंतन करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक बजकर बत्तीस मिनट, एक बजकर बत्तीस मिनट से मुहूर्त, शुभमुहूर्त शुरुआत होगी, क्योंकि भद्रा का उस समय समाप्ति होगी। उसके बाद आप कभी भी रक्षा सूत्र अपने भाई की कलाई में बांध सकते हैं। अगर आपके पास समय है, अगर आपके पास कोई अर्जेंट काम नहीं है, तो प्रयास कीजिए कि उसी मुहूर्त में रक्षाबंधन मनाया जाए। और पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष ऐसी कोई चीज़ें नहीं निकल कर आई है कि दो दो दिन रक्षाबंधन हो गया। जैसे तमाम त्योहारें हैं जो निकल कर आती है कि दो दिन तो नहीं है, किस दिन मनाया जाए, लोग कंफ्यूज रहते हैं। तो इस बार राखी का जो त्यौहार है वो कल यानी सोमवार के दिन मनाया जाएगा और एक बजकर बत्तीस मिनट से आप अपने भाई की कलाई पर राखी बांध सकते हैं। और आप क्या कहना चाहेंगे इस पूरे वीडियो के बारे में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।